Shri Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कृष्ण जन्माष्टमी की पूजा विधि। भगवान कृष्ण बचपन से ही नटखट और शरारती थे। मक्खन उन्हें बेहद प्रिय था, जिसे वह मटकी चुराकर खाते थे। भगवान कृष्ण को मक्खन का भोग अवश्य लगाएं कृष्ण जन्माष्टमी वाले दिन। जन्माष्टमी पर भक्तों को दिन भर उपवास रखना चाहिए है और रात्रि के 11 बजे स्नान आदि से पवित्र होकर घर के एकांत पवित्र कमरे में पूर्व दिशा की ओर आम लकड़ी के सिंहासन पर लाल वस्त्र बिछाकर उस पर राधा कृष्ण की तस्वीर स्थापित करनी चाहिए है। इसके बाद शास्त्र अनुसार उन्हें विधि पूर्वक नंदलाल की पूजा करनी चाहिए है। मान्यता है कि इस दिन जो श्रद्धा पूर्वक जन्माष्टमी के महात्म्य को पढ़ता है और सुनता है, उसे सारे लोकों में सुखों की प्राप्ति होती है और वह धरती से जब जाता है, इस मृत्यु लोक कर छोड़ छोड़कर जब यह वह व्यक्ति जाता है, तब वह उसे वैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। साथ ही साथ आप लोगों को यह भी पता होना चाहिए है कि कृष्ण भगवान का जन्म रात्रि के समय हुआ था, तो मान्यता है कि रात्रि के समय कृष्ण जन्माष्टमी को मनाना शुरू कर दिया जाता है। जन्म के बाद उनको दूध, दही तथा शुद्ध जल से अभिषेक करते हैं तथा मक्खन, मिश्री, पंजरी तथा खीर, ककड़ी का भोग लगाते हैं। तत्पश्चात कृष्ण जी की आरती करते हैं। कुछ लोग खुशी में रात भर भजन कीर्तन करते हैं और नाचते गाते हैं। मक्खन मिश्री कृष्ण जी को बहुत प्रिय है। अपने बाल अवतार में उन्होंने इसी मक्खन के लिए कई गोपियों की मटकियां फोड़ी थी और कई घरों में मक्खन चुरा कर खाया था, इसलिए उन्हें मक्खन चोर भी कहा जाता है और इसीलिए उन्हें मक्खन मिश्री का भोग मुख्य रूप से लगाया जाए। कई जगहों पर मटकी फोड़ प्रतियोगिता भी की जाती है। इसमें एक मटकी में मक्खन मिश्री भरकर इसे ऊंची रस्सी पर बांध दिया जाता है और विभिन्न जगह पर मंडलियां आकर इसे तोड़ने का प्रयास करती हैं और कृष्ण भगवान का जन्म उत्सव मनाती हैं। कई लोग इस दिन पूरे दिन व्रत उपवास भी रखते हैं। जरूरी नहीं है कि आप लोग इस दिन व्रत उपवास रखें। कुछ लोग निर्जल उपवास रखते हैं तो कुछ लोग फल खाकर उपवास रखते हैं और इस दिन व्रत उपवास की विधि एकदम साधारण होती है। आप लोग भी व्रत उपवास रखकर कृष्ण भगवान की पूजा करके यह पर्व मना सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Shri Home Remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।